नमस्कार, आप देख रहे हैं MP Tak और मैं हूं आपके साथ akanshathakur। और जो MP Tak की जो गाड़ी है वो ग्वालियर से गुना होते हुए पहुंच गई है राघोगढ़ और यहां पर जयवर्धन सिंह जो कि पूर्व कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं और राघोगढ़ से विधायक है, उनसे आज हम मुलाकात करेंगे, बातचीत करेंगे। तेईस में क्या कुछ उनकी प्लानिंग है, किस तरीके से कांग्रेस को लेकर आगे बढ़ेंगे, इसके बारे में उनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। जयवर्धन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका MP Tak पर।
धन्यवाद मैम।
जी, नगरीय निकाय चुनाव चल रहे हैं, पंचायत चुनाव जो है वो चल रहे हैं और इसे तेईस का सेमीफाइनल भी माना जा रहा है।
जी।
क्या लग रहा है, कांग्रेस कितनी आशावान है इन चुनावों को लेकर?
आ, मैम, हम मानते हैं कि जब विधानसभा चुनाव हुए थे दो हज़ार अठारह में, तो उस समय जनता ने कांग्रेस को आशीर्वाद दिया था, सरकार हमारी बनी थी। लेकिन जैसा घटनाक्रम भी महाराष्ट्र में हुआ वैसा ही आ, दो साल पहले मध्य प्रदेश में हुआ था, जहां भाजपा ने सौदा किया सिंधिया जी के साथ, उनके विधायकों को भरपूर पैसा दिया गया और फिर उन्होंने पार्टी परिवर्तन करके सरकार बदल गई। लेकिन मूल बात यह है कि जो आम जनता है, जो आम मतदाता है, वो भी सबको समझ रहा है, क्योंकि आखिर लोकतंत्र में जन बल सबसे मजबूत होता है, धन बल नहीं।
हम्म
और जो जनता मध्य प्रदेश की है उसको इस बात का एहसास है कि ये जो सरकार वर्तमान में है मध्य प्रदेश में, ये धन बल की सरकार है। जो निकाय चुनाव है ये भी लगभग तीन साल डिले होके किए जा रहे हैं, इसलिए क्योंकि बीच में फेरबदल हो गया और इसलिए भी क्योंकि भाजपा की मानसिकता ही नहीं थी चुनाव करवाने की।
हम्म
वो तो जब माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश निकाला कि तत्काल चुनाव किए जाएं, तो उनकी मजबूरी है कि चुनाव करा रहे हैं। और हमें पूरा विश्वास है कि जो हम वातावरण देख रहे हैं, आ, हमारे नेता कमलनाथ जी प्रतिदिन अलग अलग संभाग में दौरा कर रहे हैं, सभी जो नगर निगम के जो चुनाव हैं उनमें उनकी सभाएं हो रही हैं।
हम्म
कल ही वो ग्वालियर में भी थे, आप भी शायद वहां मौजूद थे। और जो हमको समर्थन मिल रहा है जनता के माध्यम से, मैं भी कल गुना नगर पालिका में था, वहां भी लोग इस बार परिवर्तन के लिए तैयार हैं। तो हमें पूरा विश्वास है कि जब मतदान होगा, एक मतदान छह तारीख को है, दूसरा मतदान तेरह तारीख को है नगरीय क्षेत्रों में, इन दोनों में कांग्रेस को सकारात्मक परिणाम मिलेगा और अधिकतर सीटों पे इस बार नगर पालिका अध्यक्ष, महापौर कांग्रेस के बनेंगे।
हम्म हम्म जी, अगर थोड़ा सा हम हिस्ट्री में देखें तो काफी सालों से बीजेपी का होल्ड रहा है महापौर की सीट पर। तो अगर कांग्रेस की बात करूं, इस बार जो चेहरे भी उतारे गए हैं तो क्या लग रहा है कितने फिर भी महापौर कांग्रेस के बनते दिखाई दे रहे हैं?
आपने आ, सही कहा है कि आ, पिछले कुछ कार्यकालों से अधिकतर जो महापौर बने भाजपा के बने हैं, लेकिन इस बार विशेषकर कांग्रेस पार्टी ने, कमलनाथ जी ने हर एक सीट पर बहुत ध्यान दिया है। आ, ऐसे हमारे कुछ दिग्गज विधायक हैं आ, जो उनके ही परिवार से या वो स्वयं लड़ रहे हैं चुनाव महापौर का। हमारे जैसे सतीश सिकरवार जी के परिवार से ही टिकट मिला है ग्वालियर में, महेश परमार जी लड़ रहे हैं उज्जैन से, आ, सागर से भी जो हमारे पूर्व विधायक रहे हैं उनके ही परिवार से वहाँ उनको भी टिकट मिला है महापौर का।
हम्म
तो अपने विभा पटेल जी जो पूर्व महापौर रह चुकी हैं भोपाल में, उनको वापस कांग्रेस ने मौका दिया है, उनके पास अनुभव भी है, जन समर्थन भी है।
हम्म
और इंदौर में भी संजय शुक्ला जी एक बड़ा नाम है, उन्होंने कोविड के समय बहुत जमीनी स्तर पे जनता की सेवा की थी। इस बात को आज भी जो इंदौर का मतदाता है वो याद कर रहा है। तो इसलिए हमें पूरा विश्वास है कि इस बार हमको काफी सीटें आएंगी महापौर की।
हम्म
और क्या ये सब हमारे जो संभागीय स्तर के जो हमारे शहर हैं, जबलपुर है, इंदौर है, उज्जैन है, ग्वालियर है, भोपाल है, हमको इस बार अच्छे परिणाम की उम्मीद है।
जी, बीजेपी की अगर बात करूं तो नरोत्तम मिश्रा जी से जो हमने कल बात की थी, उनका कहना है कि कांग्रेस को देश ने नकार दिया है और उपचुनाव में जो नतीजे मिले हैं उसका एग्जाम्पल भी दिया था।
हम्म
तो आखिर क्यों उस तरीके का होल्ड कांग्रेस का दिखाई नहीं दे रहा है?
नरोत्तम मिश्रा जी का मैं बहुत सम्मान करता हूं, लेकिन मुझे भी इस बात का बहुत अफसोस है कि भाजपा ने उनको नकार दिया है। वो स्वयं सी एम के उम्मीदवार थे, उन्होंने एक अहम भूमिका निभाई थी, जो भी कुछ लेन देन हुआ था दो साल पहले, खुद सी एम के उम्मीदवार थे, लेकिन एक बार फिर जिनको पहले भी तीन बार मौका मिल चुका था शिवराज सिंह चौहान जी को, उनको भाजपा ने सिंधिया जी के कहने पर शायद वापस मौका दे दिया।
हम्म हम्म
तो नरोत्तम मिश्रा जी आज भी खुद को भाजपा में उपेक्षित महसूस कर रहे हैं और आ, वो चिंता ना करे कांग्रेस के बारे में। हमें आ, हमारा बहुत पुराना इतिहास है, अधिकतर जो विकास आज भी इस देश में हुआ है वो कांग्रेस ने किया है। और वो इस बात को भी याद रखे कि आज जो सबसे बड़ी पीड़ा युवाओं की है वो बेरोजगारी की है।
हम्म
और पिछले बार एक मांग उठी थी वन रैंक वन पेंशन की आर्म्ड फोर्सेस में, लेकिन ये कमाल है भाजपा का कि उनने नो रैंक नो पेंशन कर दिया है। मोदी जी है तो मुमकिन है। और वहीं अगर आप देखें तो दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा महंगाई का है।
हम्म।
आठ साल जब सरकार कांग्रेस की थी, पेट्रोल के दाम लगभग साठ रुपए थे, डीजल के दाम पैंतालीस पचास रुपए थे, और सिर्फ आठ साल में जितनी महंगाई मोदी जी के पहले सड़सठ साल में हुई थी, अकेले मोदी जी और भाजपा के आठ साल में उतनी महंगाई दोगुना हो गई।
हम्म। हम्म।
पेट्रोल हो गया एक सौ बीस के आसपास, डीजल हो गया सौ के पार।
हम्म।
तो आज अगर महंगाई की मार जो है वो सीधे असर कर रही है आम जनता पर, जो आज खुद को कहीं ना कहीं उपेक्षित महसूस कर रहे हैं।
हम्म।
तो चाहे युवा हो, चाहे किसान हो, चाहे माता बहनें हो, हर वर्ग के लिए विशेषकर कांग्रेस का इतिहास रहा है, हमने उनकी योजनाएं बनाई है। लेकिन भाजपा के राज में चाहे नोटबंदी हो, चाहे ये जो एक नई स्कीम आई है जिसका वो अग्निवीर अग्निपथ अग्निवीर स्कीम जिसके बारे में आजकल चर्चा चल रही है, ये सब बहुत बड़ी फेलियर रहे हैं भाजपा सरकार के, क्योंकि इन योजनाओं से कहीं भी जो आम आदमी है उनको लाभ नहीं मिला है।
अग्निपथ स्कीम, हम्म।
उल्टा अग्निवीर अग्निपथ स्कीम से जो एक पहले एक स्थायी नौकरी मिलती थी आर्म फोर्सेस में, वो अब स्थायी नहीं रही है।
हम्म।
एक तरफ तो विधायक बन जाता है पांच साल का, सांसद बन जाता है पांच साल का, उसके बाद उनको और मौका भी मिलता है, लेकिन यहाँ तो सिर्फ चार साल के लिए आओ फिर वापस घर चले जाओ।
हम्म।
तो ये कैसी योजना है?
जी बिल्कुल, तमाम मुद्दे जो आपने गिनाए उन, उन पे भी मैं आऊंगी, लेकिन कांग्रेस ने इस बार जो है लिस्ट सबसे पहले जारी की थी, महापौर प्रत्याशियों की हो या फिर पार्षद प्रत्याशियों की हो, और लिस्ट के जारी होने के बाद हमने देखा कि यूथ कांग्रेस को भोपाल में पी सी सी कार्यालय के बाहर प्रदर्शन करना पड़ा। उनका कहना था कि डंडे हम खाते हैं और टिकट किसी और को मिल जाता है, और उसके बाद संशोधित लिस्ट भी आई, लेकिन ये नौबत आखिर कांग्रेस में आई क्योंकि कांग्रेस का कैडर ही जो है वो कार्यालय के बाहर प्रदर्शन कर रहा है।
आ, वो तो मैम जब आ, अगर हम देखें तो लगभग साढ़े तीन सौ से अधिक निकायों में चुनाव हो रहे हैं और कुछ निकायों में अस्सी से ऊपर सीटें हैं, कुछ निकायों में पचास के आसपास सीटें हैं।
हम्म।
तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो बहुत अधिक संख्या में टिकट का वितरण किया जा रहा है पूरे प्रदेश में, और इसमें समय भी बहुत कम था।
हम्म।
तो स्वाभाविक है जब इतने लोग काम करते हैं पार्टी के लिए और टिकट सिर्फ एक वार्ड से एक व्यक्ति को मिलना है, तो कभी कभार इसमें आपसी विवाद हो जाता है, कई जगह परिवर्तन भी होता है, लेकिन मूल बात यह है कि आज जो एक परिस्थिति बनी है पूरे प्रदेश में, कांग्रेस एकजुट है, कमलनाथ जी के साथ है, चाहे दिग्विजय सिंह जी हो, चाहे सुरेश पचौरी जी हो, चाहे अरुण यादव जी हो, चाहे कांतिलाल भूरिया जी हो, चाहे राहुल अजय सिंह जी हो, सब कमलनाथ जी के साथ खड़े हैं।
हम्म हम्म
और जो भी कुछ इसमें विवाद था वो भी समाप्त किया गया। लेकिन वहीं आजकल चर्चा भाजपा में है कि भाजपा के अब तीन गुट बन गए जब सिंधिया जी आए हैं। एक है शिवराज भाजपा, दूसरी महाराज भाजपा और फिर नाराज भाजपा। और हमको ये खुद देखने को मिला गुना नगर पालिका में, जो एक प्रकार से जहां लगातार दो तीन बार से भाजपा की परिषद बनी है, वहां के जो अभी नगर पालिका अध्यक्ष रहे राजेंद्र सलूजा जी ने एक बयान दिया कि जो भाजपा का मूल कार्यकर्ता है आज के समय, वो घर बैठ गया है, वो खुद को उपेक्षित महसूस कर रहा है।
हम्म हम्म
और यहां तक हुआ कि जो पूर्व जिला अध्यक्ष हैं भाजपा के पारीक जी, उनका नाम सूची में आ गया कि ये चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन उन्होंने फॉर्म तक नहीं भरा।
हम्म
ऐसी नाराजगी आज भाजपा में हो चुकी है, क्योंकि हुआ ये कि जिनको उन्होंने हराया दो हज़ार उन्नीस में, वही सौदा करके लेन देन करके उनके सिर पर आके बैठ गए। तो इससे कहीं ना कहीं जो ये विवाद चल रहा है भाजपा में, वही चर्चा एक और आ रही है सामने कि मुरैना और ग्वालियर में टिकट नहीं हो पाया सिंधिया जी का, तो वो रूस गए।
हम्म
अब ये स्थिति हो रही है कि जो दौरे साथ में बनाए गए थे सिंधिया जी और शिवराज जी के, वो साथ में नहीं घूम रहे सिंधिया जी, वो शायद बाहर हैं प्रदेश से और अकेले शिवराज सिंह जी घूम रहे हैं। तो इससे कहीं ना कहीं स्पष्ट दिखता है कि जो वातावरण अभी भाजपा में है वो ठीक नहीं है, आपसी में ही इनकी लड़ाई चल रही है और उनकी सहमति नहीं बैठ पा रही है।
हम्म
जनता भी सब बात समझ रही है और हमें पूरा विश्वास है कि जनता इस बार कांग्रेस को पूरा समर्थन करेगी।
हम्म जी, नाराज भाजपा की आपने बिल्कुल बात की। हाल ही में आपका लगभग एक महीने पहले अशोकनगर का जो दौरा था, उसमें जो कांग्रेस के जो नेता हैं, जो कार्यकर्ता हैं, उन्होंने आपसे शिकायत की थी कि जो बड़े नेता हैं वो सुनते नहीं हैं, फोन नहीं उठाते, जो समस्या है।
जी हम्म
और ये शिकायत आज से नहीं, हम पिछले कई महीनों से, या यूं कहें कि जब से जब पंद्रह महीने की सरकार रही थी तब से ही हम सुनते आ रहे हैं। तो ये कॉन्स्टेंटली ये समस्या क्यों बनी हुई है? क्यों जो बड़े नेता हैं, बड़े चेहरे हैं कांग्रेस के, वो छोटे नेताओं की बात नहीं सुनते हैं?
जी आ, इसमें मैम बहुत जरूरी है कि जो भी हमारे नेता हैं, आ, जो भी हमारे विधायक हैं, हम सबको विशेषकर ध्यान देना चाहिए कार्यकर्ताओं पर। और जो आ, हमारे एक पार्षद रहे हैं कुरैशी जी, उनने ये बिंदु उठाया था और उनको हमने टिकट भी दिया इस बार, वो हमारे उम्मीदवार भी हैं अशोकनगर से, दस नंबर वार्ड से चुनाव भी लड़ रहे हैं।
हम्म हम्म
आ, लेकिन वो एक मीटिंग इसीलिए रखी गई थी हमने कि आखिर क्या क्या समस्याएं हैं कार्यकर्ताओं की, क्योंकि टिकट का वितरण भी होना था, उसके लिए प्रभारी हमारे बाहर से आए थे।
हम्म
तो हमने बैठक इसलिए रखी थी ताकि जो शिकायतें जनता की है, जो कार्यकर्ताओं की, वो सामने आए, क्योंकि राजनीति एक ऐसा ऐसी फील्ड है जहां लगातार परिवर्तन होता रहता है, जहां लगातार नया समीकरण बैठता रहता है, और जो लोग हमारे कार्यकर्ता हैं, हमारे नेता हैं, जो जमीन पर काम करते हैं, उनका सम्मान हमेशा रहे, ये हम सबकी प्राथमिकता होनी चाहिए है।
हम्म हम्म
तो इसीलिए हम हमेशा ये प्रयास करते हैं कि आखिर अगर कोई गलती हुई है नेताओं से, तो बताओ हमें क्या गलती है, उसको हम सुधारेंगे, ये हमारा प्रयास रहता है।
हम्म हम्म
तो आ, क्योंकि आखिर आ, जो आपको सही बात बताएगा वही आपका सही कार्यकर्ता भी रहेगा। तो इसीलिए बहुत जरूरी है, अगर कोई ऐसी बात हो भी गई जहां फोन कोई नहीं उठा पाया, तो लेकिन अगर वो बात सामने आएगी तो अगली बार हम और प्रयास करेंगे।
जी हम्म
लेकिन आ, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारे बीच का संवाद कभी बंद नहीं होना चाहिए और इसके लिए हम आज भी आ, ये बात स्पष्ट कहते हैं कि अगर कहीं भी ऐसी कोई त्रुटि हो जाए उसको हम सुधारेंगे, लेकिन जो संवाद रहता है नेता, कार्यकर्ता, जनता के बीच में, वो लगातार बना रहे, वो सबसे महत्वपूर्ण है।
हम्म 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 जी, मुद्दों की आपने बात की, महंगाई, बेरोजगारी, खासतौर पे मध्य प्रदेश में बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा जो है नजर आता है। अग्निपथ स्कीम जो आई उसको लेकर भी गुस्सा जो है वो देखने को मिला। लेकिन एक शिकायत जो हम जब बात करते हैं युवाओं से तो उनकी रहती है कि विपक्ष में कांग्रेस है लेकिन फिर भी उस तरीके से विपक्ष सड़क पर इन मुद्दों के साथ नहीं दिख रही है। तो ये शिकायत आखिर कब दूर होगी और कब कांग्रेस सड़कों पर उस तरीके से दिखेगी जिस तरीके से एक समय में बीजेपी दिखा करती थी?
मैं मानता हूं मैम कि इसमें कांग्रेस ने पिछले कुछ महीनों में कमलनाथ जी के नेतृत्व में लगातार सड़क पर धरने आंदोलन किए हैं।
हम्म
हमने मुद्दा उठाया महंगाई का, हमने मुद्दा उठाया बेरोजगारी का। हमारे अनेक कार्यकर्ता हैं जिन्होंने पदयात्राएं भी की, ग्वालियर से भोपाल, जबलपुर से भी उन्होंने पदयात्राएं की, और लगातार कांग्रेस पार्टी अलग अलग स्तर पर, कहीं तहसील स्तर पे, कहीं जिले स्तर पे, कहीं प्रदेश स्तर पे ये मुद्दे उठा रही है और इसके लिए हम प्रतिबद्ध हैं, क्योंकि आखिर जो रिकॉर्ड कांग्रेस पार्टी का है वो वो स्वयं बोलता है। आज दिन तक जो भी उद्योग मध्य प्रदेश में स्थापित हैं वो सब कांग्रेस पार्टी की देन है। हमारे जिले में गेल एन एफ एल तब स्थापित हुए जब सरकार कांग्रेस की थी। हमारे बीना रिफाइनरी कब स्थापित हुई? जब सरकार कांग्रेस की थी। इंदौर में जो देवास का उद्योग औद्योगिक क्षेत्र है, पीतमपुर औद्योगिक क्षेत्र है, वो सब कांग्रेस पार्टी की देन है। इसके अलावा भी जो भी हाइड्रो पावर के प्लांट प्रोजेक्ट्स हैं वो सब कांग्रेस के समय स्थापित हुए थे। विंध्य क्षेत्र में भी जो कोल प्रोजेक्ट्स हैं ये सब कांग्रेस की देन है। कहने का मतलब ये है कि आज दिन तक जो भी बड़े विकास कार्य हुए हैं मध्य प्रदेश में वो कांग्रेस के द्वारा किए गए हैं। वहीं शिवराज सिंह चौहान जी आ, का कार्यकाल लगभग सोलह साल का हो चुका है, लेकिन उनके पास कहने को एक भी मुद्दा नहीं है कि उनने ये उद्योग स्थापित किया। और अगर हम देखें तो अकेले जितने उद्योग कमलनाथ जी ने स्थापित किए छिंदवाड़ा में, उतने उद्योग शायद शिवराज सिंह जी नहीं कर पाए पूरे मध्य प्रदेश में उनके चार कार्यकालों में। तो इससे स्पष्ट, ये बात भी स्पष्ट है कि अगर कोई विकास पुरुष है मध्य प्रदेश में तो वो कमलनाथ जी हैं, जिन्होंने युवाओं का भविष्य उज्जवल किया, जिन्होंने नए रोजगार के मौके दिए। मैंने तो आपको उदाहरण सहित प्रमाण दिए हैं जिसमें जो उद्योग स्थापित किए कांग्रेस ने, ये सब आखिर पब्लिक सेक्टर उद्योग है, जिससे कि कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट सेक्टर है उसमें नए रोजगार के मौके मिले।
जी, हम्म
मैं तो हर भाषण में कहता हूं, आज दिन तक जो भी सरकारी नौकरियां गांव में है, चाहे शिक्षाकर्मी की हो, चाहे पंचायत सेक्रेटरी हो, चाहे रोजगार सहायक हो, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हो, आशा कार्यकर्ता हो, ये सब जो सरकारी नौकरियां हैं कांग्रेस की देन है। आज दिन तक मोदी सरकार ने, भाजपा सरकार ने हमारे ग्रामीण क्षेत्र के लिए एक भी नौकरी नहीं दी है।
जी आ, बिल्कुल। तो आपका कहना है कि अग्रेसिवली जो ये तमाम मुद्दे हैं उनको जो है आप उठा रहे हैं, कांग्रेस उठा रही है, आगे भी उठाते रहेगी। अब परिवारवाद का आरोप जो है वो कांग्रेस पर लगता है और अभी हाल ही में जे पी नड्डा जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के, वो भोपाल पहुंचे थे, वहां पर उन्होंने घोषणा की कि जो नेता पुत्र हैं उनको टिकट नहीं मिलेगा।
हम्म
और परिवारवाद का जब नाम आता है तो फिर आपके घराने का भी नाम आता है। तो इस चीज को आने वाले चुनावों में, क्योंकि जनता बहुत इससे कनेक्ट करती है, इसे आप कैसे काउंटर करेंगे, कांग्रेस कैसे काउंटर करेगी?
देखिए, भाजपा के कथनी करनी बहुत बड़ा अंतर है।
हम्म
अब आकाश विजयवर्गीय जी कैलाश जी के बेटे हैं, वो विधायक हैं भाजपा से। विश्वास सारंग जी जो मंत्री हैं भाजपा सरकार में वर्तमान में, वो कैलाश सारंग जी के बेटे हैं। अपने सुरेंद्र पटवा जी जो हैं वो स्वर्गीय पटवा जी के भतीजे हैं। वहीं अनुराग ठाकुर जी जो केंद्र मंत्री हैं, वो भी उनके पिता मुख्यमंत्री रहे हैं हिमाचल प्रदेश के। और सबसे बड़ी बात, जो अमित शाह जी हैं, उनके बेटे तो बी सी सी आई के का पूरा काम संभाल रहे हैं, जबकि वो तो पद सीधा सिर्फ क्योंकि वो उनके बेटे हैं इसलिए उनको मिला है, जबकि हम तो चुनाव लड़ते हैं। अगर हमारी कोई ऐसी हमको कोई पद मिला है जिसको हमने कमाया नहीं तो अलग बात है, लेकिन आखिर अगर मैं विधायक बना हूं तो जो जनता रावगढ़ की है उनने मुझे आशीर्वाद दिया है और मैं लगातार उनकी सेवा में हाजिर रहता हूं।
हम्म
हमारा संबंध पारिवारिक संबंध है यहाँ रावगढ़ में हर एक मतदाता के साथ में। तो अगर कोई व्यक्ति, चाहे कोई आ, पॉलिटिकल फैमिली से हो, चाहे किसी फैमिली से भी हो, लेकिन अगर वो खुद की मेहनत से चुनाव जीत रहा है तो हमारा दोष क्या है? और जो चुनाव हुआ था अठारह में, उसमें दिग्विजय सिंह जी एक बार भी प्रचार के लिए नहीं आए और ना वो आए हैं दो हज़ार तेरह के बाद एक बार भी प्रचार के लिए। तो यहाँ पर जो भी आ, हमारा संपर्क है वो यहाँ के जो आम मतदाता है उनके साथ है और कहीं भी कोई रोल ऐसा नहीं है जिससे कि किसी के बेटे के होने के नाते हमको वोट मिलते हैं, क्योंकि हम जनता के बीच रहते हैं तो जनता का आशीर्वाद मिलता है। लेकिन जनता को ये बात समझनी होगी कि जब भाजपा के जो सबसे बड़े नेता हैं अमित शाह जी, उनके बेटे को इतनी बड़ी नौकरी पद मिला है सिर्फ इसलिए क्योंकि वो अमित शाह जी के बेटे हैं, तो फिर आ, ये तो जो आरोप है सबसे पहले लगना चाहिए भाजपा पर।
सिंधिया जो है वो कांग्रेस छोड़ के जा चुके हैं और अगर युवा चेहरा चेहरों की अगर मैं बात करूं तो आप जो है वो एक बड़ा युवा चेहरा जो है मध्य प्रदेश कांग्रेस में है, तो आगे किस तरीके से देख रहे हैं इस पूरी जर्नी को?
आ, मैं तो मानता हूं सिंधिया जी को सब कुछ दिया कांग्रेस पार्टी ने, लेकिन बहुत अफसोस की बात है कि उन्होंने राहुल जी को धोखा दिया। जो कार्यकर्ता है कांग्रेस का, जिन्होंने उनके लिए काम किया, उनके लिए मेहनत की, उनको बिना बताए वो पार्टी छोड़ के चले गए। अफसोस की बात है, लेकिन अब वो भाजपा में है, उनका भविष्य भाजपा के साथ है, वो जाने, उनका काम जाने। लेकिन मध्य प्रदेश में आज भी हमारे पास बहुत सारे ऐसे चेहरे हैं जिनकी एक अच्छी पकड़ है जनता के बीच में। हर संभाग में हमारे पास नेता हैं और ऐसे बहुत सारे युवा नेता भी हमारे पास। अगर आप जो कार्यकाल था कमलनाथ जी का उसको भी आप देखें तो उनके मंत्रिमंडल में भी अधिकतर युवा थे और हम सबको मौका दिया गया था, सबने अच्छा काम किया था। और लगातार जो सोच कांग्रेस पार्टी की थी, हम तो ये बात दावे के साथ कहते हैं कि जो काम कमलनाथ जी ने पंद्रह महीने में करके दिखाया वो काम भाजपा के लोग पंद्रह साल में नहीं कर पाए। गरीबों की पेंशन भाजपा के राज में डेढ़ सौ तीन सौ होती थी, हमने छह सौ रुपए की। बिजली के बिल कमलनाथ जी ने सौ रुपए सौ यूनिट किए। पंद्रह साल जो भाजपा के थे उनके कार्यकाल में एक भी गौशाला नहीं खोली गई। हमारा वचन था वचन पत्र में कि अगर सरकार कांग्रेस की बनेगी तो हम पंचायतों में गौशाला खुलवाएंगे और अकेले पंद्रह महीनों में मैम हमने हर जनपद क्षेत्र में दस से बीस गौशालाएं खुलवाई और बहुत ही अच्छा निर्माण किया गया। इसके अलावा कमलनाथ जी की सोच थी कि जो गांव का मतदाता है, कोई काम तहसील में हो, कलेक्ट्रेट में हो, वो भटकता रहता है, लेन देन होता है इन सब कार्यालयों में। तो उनकी सोच थी कि जो मंत्री हैं, कलेक्टर हैं, एस पी हैं, जनता के बीच जाए। तो हमने एक अलग कार्यक्रम चालू किया था, आपकी सरकार आपके द्वार, जिसमें स्वयं हम मंत्री लोग, कलेक्टर, एस पी, एस डी एम, तहसीलदार, सब लोग जनता के बीच जाते थे।
हम्म
वही जन सुनवाई होती थी, वहीं हर एक जो शिकायत है, आवेदन है, उसकी रिकॉर्डिंग होती थी, काम तत्काल होते थे। ये सोच कमलनाथ जी की थी, कांग्रेस की थी। लेकिन वही सरकार वापस भाजपा की आ गई, वो वापस आलस लौट गया शासन में, और आज आप देख रहे हैं क्या परिस्थितियां बन गई हैं।
हम्म
तो आ, कहने का मतलब ये है कि सिंधिया जी के ना होने के बावजूद आज भी कांग्रेस के पास बहुत सारे चेहरे हैं, आ, सीनियर चेहरे भी हैं, युवा चेहरे भी हैं, और हम सब मिलकर काम करेंगे। हमारा एक ही सोच है, एक ही लक्ष्य है कि हम हमारा पूरा जीवन आ, समर्पित करें जनसेवा में, युवाओं के विकास के लिए, जो गरीब जनता है उनके विकास के लिए, जो बड़े बुजुर्ग हैं उनके विकास के लिए।
हम्म जी, लेकिन आपको कोई बड़ी भूमिका आगे चलकर मिल सकती है?
अभी तो आ, सबसे आ, जो प्रथम लक्ष्य हमारा है वो यही है कि दो हज़ार तेईस में सरकार कांग्रेस की बने, कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बने।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद फिर जो पार्टी तय करेगी उसका हम सम्मान करेंगे। लेकिन अभी के लिए तो बस हमारी बस एक यही सोच है कि सरकार कांग्रेस की बननी चाहिए है, क्योंकि पूरे प्रदेश में जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं उन्होंने कांग्रेस के लिए बहुत मेहनत की है, और जनता ने भी कांग्रेस के पंद्रह महीने देखे जिसमें लगातार हमने जनता के अच्छे काम किए, सकारात्मक काम किए।
हम्म हम्म
हमने हमारे पंद्रह महीनों में कोई भी नकारात्मक काम नहीं किया, क्योंकि हमारी सोच ये थी कि अगर कोई पद मिला है, हम मंत्री बने हैं, कमलनाथ जी सी एम हैं, तो हमारे स्तर पर जो भी कुछ पॉजिटिव काम हम कर सकते हैं हमें करना चाहिए है, और वो हमने करके दिखाया।
जी, आप <clears throat> Gwalior पहुंचे थे, दस किलोमीटर लगभग जो है लंबी पदयात्रा भी की थी, चाय भी आपने जो है बनाई थी और जो है पिलाई थी लोगों को, साथ ही ढोल बजाते हुए भी आपकी तस्वीरें जो है काफी वायरल हुई है। तो ये लोगों से कनेक्ट करने का नया तरीका है और किस तरीके का रिस्पॉन्स इस पर आपको मिलता दिखाई दे रहा है?
आ, हमने हमेशा माना है कि अगर हमें जनसेवा करनी है, जनता का विश्वास जीतना है, तो ये इतना स्वभाव से नहीं हो पाता है।
हम्म
हमें जमीन पर रहकर जो आ, हर मोहल्ला है शहर में वहां जाना चाहिए है। जो आम मतदाता है, जो शायद जो आम सभा है उसमें नहीं पहुंच पाता हो, या फिर जिसका कनेक्ट कोई नेता के साथ ना हो, उन तक पहुंचना बहुत जरूरी है।
हम्म
और इसीलिए आ, हमने हमेशा ये बात माना है राघोगढ़ में कि लोकतंत्र में कोई राजा नहीं है, कोई महाराजा नहीं है, जनता राजा होती है।
हम्म हम्म
और हमारा हमेशा प्रयास रहा है कि जो विधायक और सांसद हो, हम जनता के सेवक होते हैं और अगर हमें अच्छी सेवा करनी है तो जो कनेक्टिविटी है, जो संवाद है जनता और हमारे बीच में, वो निरंतर रहना चाहिए, वो कभी बंद नहीं होना चाहिए। और इसीलिए हमारा प्रयास रहता है कि गांव के हर मोहल्ले में हम जाते हैं, वहां दौरा करते हैं, शहर की बस्तियों में हम जाते हैं, जो स्लम एरिया है वहां भी हमारा संपर्क रहता है, ताकि वहां की जो वास्तविकता है वो हमको समझ में आए और ताकि अगर हमको वो जानकारी भी ठीक से मिलेगी तो फिर जो काम और जो मांग जनता की है वो भी हम पूरी कर पाएंगे।
हम्म जी, तेईस को लेकर आपने बात की और देखिए बुलडोजर की एंट्री जो है वो मध्य प्रदेश में हो चुकी है और बुलडोजर मॉडल जो है वो यू पी से लाया गया ऐसा जो है आ, कहा जाता है।
हम्म जी,
आ, तो आ, जिस तरीके से बुलडोजर कार्रवाई का विरोध जो है कांग्रेस ने किया है, हमने देखा है, तो उसको लेकर नरोत्तम मिश्रा का कहना है कि अपराधियों के साथ ही इसलिए विरोध करते हैं, तो इस बुलडोजर कार्रवाई को लेकर आपकी क्या राय है?
ये जो बात बुलडोजर की आ रही है, जब ये कुछ ऐसे हादसे हुए थे मध्य प्रदेश में भी, तो फ्रंट पेज पे एक खबर आई थी जिसमें कि बुलडोजर ऐसे आवास पर चलाया गया जो था प्रधानमंत्री आवास से बनाया गया।
हम्म हम्म
तो एक तरफ सरकार ही पैसा दे रही है आवास बनवाने के लिए और फिर बिना कोई कारण के चला रही है बुलडोजर। वहां पर एक तरफ एक बहुत ही बुजुर्ग अम्मा रहती थी, उनके घर पर उन्होंने चलाया बुलडोजर और वो खुद खड़ी थी प्रमाण के साथ कि मुझे तो आवास मिला था, कुटीर मिली थी मुझे तो सरकार की तरफ से।
हम्म
कहने का मतलब ये है कि जो अपराधी हैं उन पर कार्रवाई करो, लेकिन क्या कहीं लिखा है संविधान में कि जिसने अपराध किया है उसका उसके घर पर बुलडोजर चला दो?
हम्म
मान लो परिवार में दस लोग हैं, एक गलत है, नौ सही है, तो क्या जो नौ सही है उन पर भी आप कार्रवाई करोगे? आखिर आ, कोई अपराध करता है तो व्यक्तिगत अपराध करता है, उस व्यक्ति को सजा दो, लेकिन जो बाकी बेगुनाह लोग हैं उनका क्या दोष है?
हम्म
हमारी ये सोच है।
हम्म
और अगर इस देश में कार्रवाई करनी है, चलाना है बुलडोजर, तो सबसे पहले चलाओ बुलडोजर नकारात्मक सोच पर, मतभेद पर, मनभेद पर, क्योंकि हमारा देश ऐसा देश है जिसमें हमेशा सांप्रदायिक सद्भाव रहा है, सभी समाज, सभी सभी धर्म एक साथ रहे हैं, प्रेम के साथ रहे हैं।
हम्म
ये सबसे बड़ी खासियत हमारे देश की है, भारत की है, हिंदुस्तान की है, और ये सबसे बड़ा अंतर भी है हिंदुस्तान और पाकिस्तान में।
हम्म महाराष्ट्र की में भी जो अभी सियासी उठापटक है वो चल रही है, इस्तीफा हो गया है उद्धव ठाकरे का, जैसा मध्य प्रदेश में हुआ था वैसा ही कुछ वहां पर भी नजर आ रहा है। हालांकि शिवसेना के जो इस बार विधायक हैं वो टूटे हैं, कांग्रेस से तो कोई अभी तक नहीं गया, ऐसी कोई खबर आई नहीं है। लेकिन आ, क्या समानताएं आपको दोनों जगह पे मध्य प्रदेश महाराष्ट्र में दिखाई देती हैं?
दोनों हादसों में एक ही चीज है जो कॉमन है, और वो है दोनों जगह भाजपा ने भरपूर पैसे फेंके और जो उन्होंने भ्रष्टाचार उन्होंने किया है पूरे देश में नोटबंदी में, उस पैसे का उपयोग वो इस काम में कर रहे हैं।
हम्म
एक तरफ जो लोग भाजपा के कहते हैं कि जो केंद्र सरकार है वो भ्रष्ट नहीं है, उनको इस बात का एहसास होना चाहिए है कि अगर भाजपा के लोग ही पैंतीस पैंतीस करोड़ में विधायक खरीद रहे हैं तो इतना पैसा वो कहां से ला रहे हैं। तो मुझे और मुझे पूरा विश्वास है कि जो देश की जनता ये घटनाक्रम देख रही है उनको भी कहीं ना कहीं इस बात का दुख होगा कि जिसको जनता ने विधायक बनाया और अगर वही व्यक्ति जनता के वोट को बेचकर इस्तीफा दे रहा है पद से या फिर पार्टी बदल रहा है, तो ये बहुत बड़ा अपमान है मतदाता का, आम वोटर का।
हम्म
वही हुआ मध्य प्रदेश में और वही आज हो रहा है महाराष्ट्र में। मैं तो ये मानता हूं कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव के पहले
हम्म
कांग्रेस को घोषणा करनी चाहिए है कि हम एक ऐसा नियम लागू करेंगे सदन में कि अगर कोई भी विधायक जो पार्टी जीत के आए और अगर वो बीच कार्यकाल में पार्टी से इस्तीफा दे दे या फिर पार्टी बदल दे, तो ऐसे व्यक्ति को दस साल के लिए चुनाव लड़ने से निष्कासित लंबित करना चाहिए है।
हम्म जी।
तो तभी फिर लोगों को एहसास होगा। मैं तो ये मानता हूं कि अगर मैं आज विधायक कांग्रेस का हूं तो जो मतदाता रावगढ़ का है उन्होंने मुझे इसलिए वोट दिया क्योंकि मैं कांग्रेस पार्टी से हूं, और अगर मैं जनता के पीठ के पीछे सौदा करूंगा भाजपा के साथ, उनसे पैसे ले लूंगा और बीच कार्यकाल में मैं आ, पार्टी बदल दूंगा, तो ये सबसे बड़ा अपमान है वोटरों का।
हम्म
क्योंकि आखिर आ, जो मतदाता है वो खुद का घर छोड़ के लाइन में खड़ा होता है, हमको वोट देता है, हमको सम्मान देता है, और अगर हम उनका सम्मान तोड़ेंगे, अगर हम हमारे पद के का दुरुपयोग करके पैसे लेंगे दूसरी पार्टी से, तो उससे क्या संदेश जाता है क्षेत्र में।
हम्म
तो मुझे भी पूरा विश्वास है कि जो मतदाता भारत का है उनको भी अब एहसास हो रहा है कि जो ये भ्रष्ट भाजपा सरकार है पूर्ण रूप से दुरुपयोग कर रही है, ई डी का, सी बी आई का और काले धन का, जिसके माध्यम से खरीद फरोख्त हो रहा है।
हम्म हम्म जी, तेईस को लेके अगर मैं आ, सवाल पूछूं, कल नरोत्तम जी से बात की थी, उन्होंने कहा कि शिवराज बीजेपी का चेहरा रहेंगे, कांग्रेस की तरफ से मध्य प्रदेश में कौन रहेगा सी एम का फेस?
कमलनाथ जी, वो तो मैंने पहले भी कहा है, वो हमारे नेता थे, वो हमारे नेता हैं और नेता रहेंगे। और जैसा मैंने पहले भी कहा आपको कि चाहे नरोत्तम जी ने आपको ये कहा हो, लेकिन अब भी भाजपा में चर्चा तो है कि शिवराज जी के बाद कौन, और उसमें लाइन लगी हुई है, सब अपना अपना प्रयास कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन कांग्रेस पार्टी इस बात पे बिल्कुल एकमत है कि हमारे नेता कमलनाथ जी हैं, उनको ही जनता ने पांच साल का मौका दिया था, लेकिन पैसों के बल पे भाजपा ने सरकार बदली और हमें पूरा विश्वास है कि तेईस में वापस सरकार कांग्रेस की आएगी, कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बनेंगे।
जी, एक मेरा अंतिम सवाल, दिग्विजय सिंह और कमलनाथ दोनों जो हैं उनमें से आपका पसंदीदा नेता कौन है और किसकी राजनीति आपको प्रभावित करती है?
आ, मैं तो ये मानता हूं कि दोनों की बहुत जबरदस्त जोड़ी है और उनके संबंध बहुत पुराने हैं, लगभग चालीस साल से दोनों ने साथ काम किया है। आ, और जो भी आज आ, दोनों को मौका मिला है वो पूरा कांग्रेस पार्टी आ, ने उनको दिया है। इंदिरा जी ने उनको मौका दिया, राजीव जी ने उनको मौका दिया, हम उनके आभारी हैं। लेकिन अगर आप इनका इन दोनों का आप अगर पूरा इतिहास देखें तो दिग्विजय सिंह जी सन सतहत्तर में पहली बार विधायक बने थे, जब एक जनसंघ की लहर थी, फिर भी वो जीत के आए थे कांग्रेस से।
हम्म
फिर वो मंत्री बने सन उन्नीस सौ अस्सी में, सांसद बने चौरासी में, मुख्यमंत्री बने सन तिरानवे में, महामंत्री रहे कांग्रेस पार्टी के लिए अनेक सालों के लिए। वहीं कमलनाथ जी तो रिकॉर्ड ब्रेकिंग सांसद हैं, जितनी बार वो सांसद रहे शायद कोई और नहीं रहा है। आ, दोनों ने बहुत अच्छा विकास किया उनके क्षेत्र में। अगर आप हमारे राघौगढ़ क्षेत्र को देखें तो यहाँ पे अनेक उद्योग हैं जिसके द्वारा लोगों को रोजगार मिला है, आ, अच्छी शिक्षा मिली है, अनेक यूनिवर्सिटीज हैं यहाँ पे जिससे लोगों को लाभ, युवाओं को लाभ मिला है।
हम्म
और वही छिंदवाड़ा मॉडल भी आपने देखा है, जितने उद्योग छिंदवाड़ा जिले में है और शायद कहीं नहीं है पूरे देश में।
हम्म
तो दोनों ने मिलकर काम किया है और मैं मानता हूं जो भी हम युवा विधायक कांग्रेस के हैं, जो भी आज हमारे कांग्रेस के नेता हैं, सबका सौभाग्य है कि हमको इनके साथ काम करने का मौका मिल रहा है।
जी, तो ये थे जयवर्धन सिंह, राघोगढ़ के विधायक और कांग्रेस के युवा नेता, युवा चेहरे। और देखिए दो हज़ार तेईस में कांग्रेस की वापसी होगी ये बात भी कह रहे हैं। साथ ही जो कांग्रेस में जो गुटबाजी है वो खत्म हो गई है ये भी उन्होंने बताया। साथ ही नगरीय निकाय चुनाव को लेकर जो है आ, काफी आश्वस्त हैं कि कांग्रेस जो है इस बार वापसी करेगी और निकाय चुनावों में अच्छा प्रदर्शन भी करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया जयवर्धन जी, आप जुड़े MP Tak को, आपने अपना वक्त दिया। कैमरा पर्सन रंजीत के साथ गुना से akanshathakur।